क्या दे हम भगवानी शिवको कार्थिक के महिने में एक बेल पत्र, तीन शमी पत्र बहुत ध्यान दीजेगा कार्थिक के महिने में एक बेल पत्र, तीन शमी पत्र कार्टिक के महिने की दोनों अश्टमी में से किसी भी अश्टमी पर चाहे उजाले की हो चाहे अंधिरे की शुकलपक्ची की हो चाहे कृष्णपक्ची एक बेलपक, तीन श्वमी पर आप कभी दिल से, कभी मुका मिले घड़ाय से, दामोदर मास में, कार्टिक मास में आश्टमी के दिन बाबा को शमी पत्र बेल पत्र दिया था क्या बाबा ने तेरे घर में धन और वेबहुत दिया कि नहीं दिया जो इस्थिती में गाड़ी चल रही थी वो इस्थिती की गाड़ी तेरी पार हुई कि ना हुआ कितने बेल पत्र बोल बोल जम के बोल जड़ा कितना शमी पत्र अब एक दिल पत्र के श्चाइब आए एक दिल पत्र के श्चाइब अधा अ कभी स्मरण मे लाईएगा बस ये जो कार्टिक महिने में दामोदर मास में आप एक बेल पत्र तीन शमी पत्र अश्टमी के दिन चाहे शुकल पक्चकी हो चाहे कृष्ण पक्चकी हो दोनों अश्टमी में से किसी भी अश्टमी को जब आप समर्पित कर दो तो चम्पेश्वर महादेऊ का नाम लेकर कौन से महादेऊ का जम के बलो जरग सबकी आवाज आना चाहिए चंपेश्वर महादेव केवल चंपेश्वर महादेव का नाम लेकर आप अशुक सुंदरी का इसपर्ष कराकर शंकर भगवान के शिवलिंग पर समर्पित करेज़े अशुक सुंदरी तो मालू मैंने सब को जैसे ये शिवलिंग ये जलाधारी ये बीच में से जो तो लाइन गई गणेश कार्टी के और बीच में एक लाइन जाती है मोटी सी शिवलिंग के सम्मुक में उसको अशुक सुंदरी का इस्थान का शंकर भगवान के उपर जो जल की जलाधारी लगती है जिसमें से बूंद बूंद पानी गिरता है वो भगवान शंकर की पाँच बेटियां है जो उपर कलश के रूप में रखी रहती हैं जिसमें से बूंद बूंद जल नीचे गिरता है जया, विशहरा, शामलीवारी, दौतली, देव, शिवजी की पाँच बेटी, शंकर भगवन की छटी बेटी अशुक सुंदरी बीची जब आप बेल पत्र एक, शमी पत्र तीन, चंपेश और महादियू का नाम लेकर अशुक सुंदरी का इस पर शुकरा कर भगवन शंकर को जब आप समरपित करेंगे, इस कार्थिक महिने में, दामोदर मास में, अश्टमी तिथी के दिन, चाहे वो शुकल पक्च की हो, चाहे वो कृष्टमी तिथी को, अगर समरपित करते हैं, तो आप वर्ष भर में इंतजार करकर जरूर बताना, कि तुम साल भर पहले, जितना कमाते थे, वर्ष भर पहले, तुम जो वेपार विर्षाय कर रहे थे, साल भर से, जो नोकरी के लिए प्रयास कर रहे थे, उसमें सभलता, आपको अगले वर्ष की, दामोदर मास आने से पहले मिली की नहीं मिली, को इस मरपितर बुना जाएं, आप लोग तोड़ के फेक देते हैं, ध्यान है, बेल पत्री के पीछे एक मोटा सा भाग होता है, जिसको आप तोड़ के फेक देते हैं, वो जो दूट होता है, बेल पत्री का पीछे वाला, उसको संकर भगवान के अशोक सुंदरी वाली है, अशोक सुंदरी की जगा अशुक सुंदरी वाली जो जगा है वहाँ पर समर्पित करकर जो लगा पार पास दिन तक उस दूट को चड़ा कर चबा चबा कर जया विशहरा शामरीबारी दवतली देव के नाम से खाता है उसकी रीड की हड़ी में गेप हो चाए घुटने बदलने का डॉक्टर बोले हो उसमें आराम मिलना प्रारम हो जाता है फिर आपरेशन की जरुवत नहीं पड़ती है जान देए कंददेव एक आरती के कारती के महिने में जो दीबदान करता है उसके घर में कभी संपदा की कमी नहीं आती है